वादा तो जान बचाने का था, लेकिन हकीकत को कुछ और ही निकली। vaccine तो कोरोना के खतरे के खिलाफ शील्ड बनाने के लिए बनी, लेकिन ये vaccine side effect को सील नहीं कर पाई। नमस्कार, मैं हूं तृप्ति उपाध्याय। कोरोना वैक्सीन कोविशील्ड पर कंपनी के कबूलनामे की खबर से करेंगे आज ET Now Swadesh के इस बुलेटिन की शुरुआत।
कर्टन खोलायला.
vaccine के साइड इफेक्ट्स पर आज बात इसलिए क्योंकि कोविशील्ड बनाने वाली ब्रिटिश फार्मा कंपनी एस्ट्राजेनेका ने पहली बार कबूला कि उसकी vaccine के रेयर साइड इफेक्ट्स है। इससे हार्ट अटैक हो सकता है, ब्लड क्लॉट हो सकता है। कोरोना में कोविशील्ड के साथ साथ दूसरी vaccine को लाइफलाइन माना गया था। भारत में भी कई लोगों ने कोविशील्ड लगवाया, लेकिन vaccine लगने के बाद लोगों के अचानक दम तोड़ने की खबरें सामने आई। मेडिकल एक्सपर्ट्स ने भी सवाल खड़े किए कि जल्दबाजी में पूरे ट्रायल के बगैर vaccine को लॉन्च किया गया। अब ब्रिटिश कोर्ट में कंपनी के कबूलनामे से vaccine को लेकर सवाल खड़े हो गए हैं। इस मुद्दे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं धर्मशिला नारायणा हॉस्पिटल के कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट के डायरेक्टर डॉक्टर समीर कुब्बा। समीर जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है ET Now Swadesh में।
धन्यवाद।
जी समीर जी, आ, समीर जी, आ, ये पूरा मामला तो आपको भी पता होगा, जब से ये रिपोर्ट सामने आई है उसके बाद से तो तहलका मचा हुआ होगा। तो सर, मेरा सबसे पहले आपसे यही सवाल है कि इस पूरे मामले पे आपकी पहली प्रतिक्रिया क्या होगी?
देखिए, हर vaccine के कुछ रेयर साइड इफेक्ट्स होते हैं और जब भी vaccine एनरोल होती है लार्जर पिक्चर को देखा जाता है। उस समय जो पैंडमिक था उसमें vaccine ने जानें बहुत बचाई हैं। कुछ रेयर साइड इफेक्ट्स पहले भी पब्लिश हुए थे रिप्यूटेड जर्नल्स में, जैसे कि थ्रोम्बोटिक थ्रोम्बोसाइटोपेनिक परप्यूरा और कुछ ऐसी कॉम्प्लिकेशंस जो कि बहुत बहुत रेयर हैं। सो, अगर हम नटशेल में देखें तो डेफिनेटली रेयर साइड इफेक्ट्स भी इम्पॉर्टेंट होते हैं, बट अगर हम ओवरऑल उस पैंडमिक को देखें तो उस समय vaccine ने प्रोबेबली जितनी जानें बचाई हैं उसके मुकाबले डेफिनेटली इन साइड इफेक्ट्स को हम टूल ज़रूर देंगे, बट ये इतने रेयर हैं कि इसके फर्दर इफेक्ट्स जो अब आस्ता आस्ता समय के साथ पता लगते हैं, कई बार ये एक्यूटली पता लगते हैं, कई बार ये समय के साथ पता लगते हैं और हमारी भी जानकारी बढ़ती है इससे।
So I think in overall scenario it is not that कि ये साइड इफेक्ट्स नहीं थे, बट रेयर थे और उस समय जाने बचाना covid की वजह से इम्पोर्टेंट था। प्लस जो दूसरी चीज सामने आई है, कई लोग जिनको already pre existing thrombotic disorders होते हैं या जिन पेशेंट्स में एसोसिएटेड मेडिकल कंडीशंस होती हैं या प्रीवियस हार्ट कंडीशंस या कैंसर कंडीशंस या लॉन्ग टर्म हॉस्पिटलाइजेशन होता है, इनमें वैसे भी थोड़ी सी क्लॉटिंग की टेंडेंसी बढ़ जाती है। तो प्रीवियसली जो पेशेंट्स ऐसे हैं जिनमें टेंडेंसी रही हो, शायद उनके अंदर ये इफेक्ट ज़्यादा देखा गया हो। बट इंडिया के अंदर जितनी भी ये स्टडीज़ हुई हैं या जो भी डेटा है उसमें ये rare side effects relatively west के मुकाबले कम पाए गए हैं। uh, मैं ये नहीं कहूँगा कि totally any drug is totally free of the side effects and adverse effects, but they are rarely, very rare complications.
Sameer ji, आपने अभी एक थ्रोम्बोसाइटोपेनिया सिंड्रोम का जिक्र किया। सर, क्या आप एक्सप्लेन करेंगे कि ये किस तरह का सिंड्रोम होता है और कितना खतरनाक हो सकता है?
देखिए, जिस चीज़ की हम बात कर रहे हैं इसको थ्रोम्बोसाइटोपेनिक थ्रोम्बोटिक परप्यूरा बोलते हैं और vaccine से एसोसिएटेड इसको vaccine related thrombotic thrombocytopenic purpura बोलते हैं। ये अपने आप में एक बहुत रेयर कंडीशन है और vaccine के बाद रेयरली कई लोगों में देखी गई है, बट इंडिया में इसकी रिपोर्ट्स ना के बराबर हैं। वेस्ट के अंदर थोड़ा सा इन्होंने देखा है, बट फिर भी अगर आप ओवरऑल देखें, लाख पेशेंट्स में से पाँच से छः पेशेंट्स में ये कॉम्प्लिकेशन देखी गई और ये भी पूरी गारंटी से नहीं कहा जा सकता कि ये vaccine रिलेटेड ही थी या पर से ये उन पेशेंट्स में हुई जो ऑलरेडी कई बारी थ्रोम्बोसिस को प्रोन होते हैं। तो यूजुअली vaccine के बाद पाँच से बीस से पच्चीस दिन के बीच में ये एक क्लॉटिक टेंडेंसी हो सकती है। विमेन में ये ज़्यादा देखी गई, यंग लोगों में थोड़ी ज़्यादा देखी गई और इसके कई बारी स्पेसिफिक एरियाज में जैसे कैवर्नस साइनस होता है ब्रेन में, उसमें कई बारी थ्रोम्बोसिस का रिस्क और कई बारी स्प्लैंक्निक एब्डोमिनल वेन्स के थ्रोम्बोसिस का रिस्क देखा गया है। सो टोटली ये आ, हम इसको निगेट नहीं कर सकते हैं, बट अगेन जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि ओवरऑल एक इमरजेंसी पैंडेमिक सिचुएशन में जितनी जानें बची हैं vaccine से, जिन लोगों ने इन रेयर कॉम्प्लिकेशंस की वजह से अपने नियर एंड डियर वंस की क्वालिटी ऑफ लाइफ या इवन लाइफ को कॉम्प्रोमाइज़ होते हुए देखा है, वो सारी चीज़ें बिल्कुल ही एक्सेप्टेबल हैं और कई बार बहुत रेयर चीज़ें होती हैं जो कि लार्जर इंटरेस्ट के अंदर और हर एक पेशेंट को नहीं होती। तो mostly it's considered to be a safe thing, but yes, medical science is continuously evolving, we are continuously learning. But yes, हमें सारे साइड इफेक्ट्स के बारे में ज्ञान होना चाहिए और समय हमें चीज़ें बताता है। और इमरजेंसी सिचुएशंस में जो रिसर्च होती है वर्सेस एक नॉन इमरजेंसी सिचुएशन में जो रिसर्च होती है, उसके अंदर थोड़े बहुत उतार चढ़ाव तो होते ही हैं।
तो आ, सर, ये जो covid के वक्त जल्दबाजी में vaccine को लॉन्च किया गया, इसकी क्या ट्रायल प्रोसेस होती है? किसी भी vaccine को लॉन्च करने से पहले उससे किस तरह की प्रोसेस से गुजरना पड़ता है, एक बार आप बताएंगे?
देखिए, पहले तो वायरस को आइडेंटिफाई करना इम्पोर्टेंट होता है, उसको सीक्वेंस करना इम्पोर्टेंट होता है, एनिमल्स में उसको देखना इम्पोर्टेंट होता है, रिगरस एक प्रोसेस होता है और फिर ह्यूमंस के अंदर फेज ट्रायल्स होते हैं, phase one, phase two. So but ये सारी जो भी चीज़ें होती है, जब भी हम किसी भी चीज़ को मेडिकल साइंस में डेवलपमेंट और टेक्नोलॉजी को देखें तो एक नॉन अर्जेंट सिचुएशन में और एक अर्जेंट सिचुएशन में जहाँ पे जाने जा रही हैं, जहाँ पे बहुत सारी दवाइयाँ ट्राई की गई और उनके प्लस माइनस इफेक्ट्स हुए, फाइनली vaccine ही इसका आंसर था और vaccine ने कमाल भी दिखाया है और हर तरह की vaccine आई। अल्टीमेटली ओवरऑल सिनेरियो के अंदर अगर आप देखें तो डायरेक्टली वायरस को अटैक करने वाली चीज़ vaccine ही होती है। बाकी दवाइयाँ वायरस के इफेक्ट्स और वायरस के जो बॉडी पे ऑर्गन्स पे इफेक्ट्स हो रहे हैं उसको टेक केयर कर सकती है। स्टेरॉइड्स यूज़ किए गए, रेमडेसिविर यूज़ की गई, विटामिन्स यूज़ की गए, आइवरमेक्टिन यूज़ करी गई, एंटी मलेरियल ड्रग्स यूज़ करे गए, क्लोरोक्विन यूज़ करी गई, बहुत सारी चीज़ें यूज़ हुई और उस इमरजेंसी सिचुएशन के अंदर फाइनली जो कि हम कह सकते हैं कि vaccine की डेवलपमेंट एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट थी और बहुत फास्ट पेस पे हुई। साइंटिस्ट ने सबने बहुत मेहनत करी और यस, अगर आप देखें इवन जो पहले भी वैक्सीन्स बनी हैं over a period of time उनकी सेफ्टी प्रोफाइल बढ़ी है। कुछ ना कुछ रेयर साइड इफेक्ट्स तो किसी भी vaccine के हो ही सकते हैं।
समीर जी, तो जब से vaccine, covid vaccine आई उसके बाद से क्या आपको अपने हॉस्पिटल में इस तरह के मामलों में बढ़ोतरी देखने को मिली, चाहे वो ब्रेन स्ट्रोक का हो या फिर कार्डियक अरेस्ट हो या फिर किसी और तरह के covid के बाद के जो साइड इफ़ेक्ट्स आए थे, तो क्या आपको उन मामलों में बढ़ोतरी दिखी?
देखिए, ओवरऑल ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम, शुगर की प्रॉब्लम, स्ट्रोक्स की प्रॉब्लम, हार्ट अटैक्स की प्रॉब्लम हमें लगता है, और प्लस पल्स रेट के एबनॉर्मेलिटी की प्रॉब्लम जिसको हम एरिथमियास कहते हैं, डेफिनेटली उसमें बढ़ोतरी तो हुई। But again we are living in an era of information and technology. लोगों को ज्ञान भी है, काफ़ी एक्सेस भी है इंटरनेट से, और uh, कुछ चीज़ें जो कि बहुत रेयर होती हैं वो भी टू द फोर आती हैं। सो बट यस, मैं ये नहीं कहूँगा कि बढ़ोतरी नहीं दिखी, डेफिनेटली दिखी। अब क्या ये covid इन्फेक्शन की वजह से थी या covid की vaccine की वजह से थी या दोनों का मिलाप था, इस चीज पे क्लियरली कमेंट करना मुश्किल है। But yes.
डेफिनेटली थ्रोम्बोजेनेसिटी जिसको हम कहते हैं क्लॉटिंग टेंडेंसी, ये covid के इन्फेक्शन के अंदर covid के टाइम पे ज़्यादा बढ़ोतरी में देखने में मिली। और vaccine ने क्या इसको पोटेंशिएट किया, vaccine ने इसको बढ़ोतरी दी, या vaccine एक mild sort of infection create करती है बॉडी के अंदर, उसकी वजह से कुछ थ्रोम्बोटिक टेंडेंसी हुई उन पेशेंट्स में जो ऑलरेडी थ्रोम्बोसिस के लिए प्रोन थे। इसको कभी भी प्रूव करना बहुत मुश्किल होगा, बट अगेन मेरा ये मानना है कि उस इमरजेंसी सिचुएशन में जितनी जानें बची उसके मुकाबले कुछ ना कुछ साइड इफेक्ट्स ज़रूर हुए। But science is a continuously progressive field, we learn, we continuously evolve, and we have learned about the virus. Initially कुछ पता ही नहीं था, आस्ता आस्ता वायरस के बारे में पता लगा, उसके रेयर साइड इफेक्ट्स पता लगे, जर्नल्स में पेपर्स पब्लिश हुए, साइंटिस्ट ने, डॉक्टर्स ने अपने अपने एक्सपीरियंसेस शेयर किए, और फाइनली आज हम मोस्टली इस पैंडमिक से बाहर हैं। ये बहुत uh, बड़ी I would say एक अचीवमेंट है ओवरऑल।
समीर जी, तो जब से कोविशील्ड के बारे में आया, लोगों के मन में तो असमंजस पहले से ही था कि कुछ जल्दबाजी में vaccine को लॉन्च किया गया है और लोगों को साइड इफ़ेक्ट्स भी नज़र आए, ब्रेन स्ट्रोक के मामले बढ़े, कार्डियक अरेस्ट के मामले बढ़े, किसी का तो पूरा सिस्टम ही ख़त्म हो गया। तो सर, जब कोविशील्ड के बारे में आया और भारत में जो vaccine बनी है कोवैक्सीन, तो लोगों के मन में उसको लेकर भी सवाल उठेंगे कि क्या इस vaccine के भी कोई साइड इफ़ेक्ट्स होते हो सकते हैं जिन लोगों को कोवैक्सीन लगी है।
कोवैक्सीन के भी कोई खास side effects to the fore नहीं आए हैं और इनफैक्ट कोविशील्ड ज़्यादा मात्रा में लगी है, कोवैक्सीन कम मात्रा में लगी है। और जैसे मैंने पहले भी कहा, ये एडिनोवायरस लाइव एटेन्यूएटेड vaccine है और ओवरऑल डेफिनेटली मैं कहूँगा कि covid per se is a pro thrombotic state. Thrombosis यानी ब्लड की क्लॉटिंग की टेंडेंसी डेफिनेटली बढ़ी। मैं इंटरनेशनल कार्डियोलॉजिस्ट हूँ, उस ज़माने में, उस टाइम में हमने बहुत सारे पेशेंट्स को ब्लड क्लॉटिंग के इंजेक्शंस दिए, कई बार उनकी एंजियोप्लास्टी भी करी और क्लॉट्स को निकाला भी। और covid इन्फेक्शन पर से में जब हम प्रोसीजर कर रहे होते हैं तो उसमें क्लॉट ज़्यादा मिला। सो covid इन्फेक्शन पर से ने भी थ्रोम्बोसिस को बढ़ाया। और जैसे मैंने पहले कहा कि vaccine क्या होती है, vaccine एक माइल्डर फॉर्म ऑफ इन्फेक्शन होता है जो कि दिया जाता है पर्पसफुली बॉडी को, ताकि बॉडी एक मेजर इन्फेक्शन को प्रिवेंट करे। So you probably are trying to actually get away by giving a smaller insult to the body when compared to a larger insult. लोगों के लंग्स फेल हो गए, वेंटिलेटरी सपोर्ट पे चले गए, जाने गई। बहुत ही एक मैं कहूँगा दुखदाई समय था और उसके बावजूद भी इन कठिनाइयों से और इस साइंस की रिसर्च ने और कंबाइंड एफर्ट से हम बाहर निकल के आए हैं।
जी सर, तो मेरा आपसे आखिरी सवाल होगा कि ये जिस तरह की समस्या लोगों को देखने में आ रही है, क्लोटिंग हो रही है, लंग्स फेलियर हो रहे हैं, कार्डियक अरेस्ट हो रहा है, तो आप किस तरह की जांच के लिए बताते हैं और कौन-कौन सी ऐसी जांच होती है जिनमें पता चलता है कि क्लोटिंग है या फिर आ, हमें हार्ट अटैक का खतरा है? क्योंकि ये चीज़ें तो वैसी एक सर की अचानक से आ जाती है, कई बार तो हमें वक्त भी नहीं मिलता, समय पे इलाज नहीं मिल पाता है, तो इसके लिए कौन सी ऐसी स्पेशल जांच है जो सेफर साइड पे करवा लेना चाहिए या कुछ थोड़े बहुत सिम्टम्स में ही उन जांचों को करवा लेना चाहिए?
बहुत ही अहम और इम्पोर्टेंट सवाल है और हिंदुस्तान में यंग लोगों में हार्ट अटैक्स अब रिलेटिवली ज़्यादा कॉमन हो रहे हैं। जब मैं अपनी ट्रेनिंग कर रहा था तो मैंने देखा कि लड़के अपने माँ बाप को हार्ट अटैक के साथ लेके आते हैं, बट अब पिछले कुछ सालों में मैंने देखा है कि माँ बाप अपने लड़कों को हार्ट अटैक के साथ लेके आते हैं और ये increase in the heart attacks in young individuals has been observed even pre covid. So उसके बहुत सारे रिस्क फैक्टर्स हैं। स्मोकिंग सबसे इंपॉर्टेंट रिस्क फैक्टर है, ब्लड प्रेशर, शुगर बहुत इंपॉर्टेंट रिस्क फैक्टर्स हैं, ओबेसिटी, वजन का ज़्यादा होना बहुत इंपॉर्टेंट रिस्क फैक्टर है, सीडेंटरी लाइफस्टाइल, और covid के टाइम पे हमने देखा मोस्टली लोग वर्क फ्रॉम होम थे, खाना पीना भी अलग हो गया था, लोग हॉस्पिटल भी जाने से घबराते थे बिकॉज अगर उनको कोई सिम्टम्स हो भी रहे हैं तो वो सोचते थे घर पे ही मैनेज करें क्योंकि हॉस्पिटल जाने में खतरा था। और उस ज़माने में, उस टाइम में जब हमने भी, हम तो हॉस्पिटल रेगुलरली जाते थे तो हम ऐसे ऐसे हार्ट अटैक के पेशेंट्स देखते थे जो दो से तीन दिन से घर पे बैठे हुए हैं और अल्टीमेटली एक बहुत सीवियर कंडीशन में आए क्योंकि उन्होंने अपने सिम्टम्स को इग्नोर भी किया और हॉस्पिटल जाने से घबरा भी रहे थे। जहां तक टेस्टों की सवाल है, आपके रिस्क फैक्टर्स जानना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको स्मोकिंग करते हैं, वेट ज़्यादा है, आपकी फैमिली में माँ बाप भाई बहन में किसी को प्री मेच्योर हार्ट डिजीज हुई है at the age of 55 और लेस, आपको ओबेसिटी है, आपको ब्लड प्रेशर है, आपको शुगर है, तो इन रिस्क फैक्टर्स में आपका हार्ट डिजीज का रिस्क होना बढ़ जाता है। और ऐसी सिचुएशन में बेसिक टेस्ट होने और सिंपल चीज़ें तो ब्लड प्रेशर, शुगर चीज़ें आप घर पे भी मेजर कर सकते हैं। एक अच्छे स्पेशलिस्ट से कंसल्ट करना, अपना क्लिनिकल इवैल्यूएशन करवाना और रेलेवेंट टेस्ट करवाना बहुत ज़रूरी होता है, जिसमें ईसीजी, इको, टीएमटी और कुछ इन्फ्लेमेटरी टेस्ट होते हैं, HSCRP, lipoprotein A, lipid profile. इन सब चीज़ों से हम काफ़ी हद तक नॉन इन्वेजिवली ये पता लगा सकते हैं कि आपका हार्ट अटैक का रिस्क कितना है। आजकल कुछ नॉन इन्वेजिव जांचें भी आई हैं जैसे सीटी कोरोनरी एंजियोग्राफी, और हम लोग आजकल इन्वेजिव एंजियोग्राफी भी हाथ की नस से कर लेते हैं जिससे हार्ट की आर्टरीज का ब्लॉकेज पता लग जाता है। बट ये इन्वेस्टिगेशंस हर एक पेशेंट में ज़रूरी नहीं होती। उनके सिम्टम्स, उनके बेसिक ब्लड टेस्ट, उनका गुड क्लिनिकल एग्जामिनेशन से उनकी रिस्क स्ट्रेटिफिकेशन हो सकती है, उनको एक हेल्दी लाइफस्टाइल फॉलो करने को दिया जा सकता है। इनफैक्ट ये चीज़ें स्कूलों में ही शुरू हो जानी चाहिए और जितनी जल्दी ये शुरू होंगी उतना ही हमारे बच्चे भी जान पाएंगे कि स्मोकिंग या धूम्रपान के कितने साइड इफेक्ट्स हैं, फास्ट फूड
जी समीर जी, आपने बहुत अच्छी जानकारी दी और ET Now Swadesh को वक्त देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आ, सर, अच्छी जानकारी दी आपने। और फिलहाल वक्त एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी के साथ स्वदेश की चुनाव यात्रा देखेंगे।